Hey, what's up everybody? My name is Karan and uh, welcome back to my channel again. My channel name is Exam Tapri और आज बात करूंगा बैंगलोर के एक और कॉलेज की और जिसका नाम है S I T S I T Tumkur S I T Tumkur इसका नाम है। तो इसी के बारे में आपसे बात करूंगा। सो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, let's get started guys. So अगर मैं बात करूँ एस I T Tumkur की, तो एस I T Tumkur का जो मोटो है आपको साइड में साइड सारी चीज़ें लेफ्ट में दिख जाएंगी जो जो काम की हैं। तो work is worship, type autonomous है, एस्टेब्लिश 1963 का है। तो मैं आपको ये सारी चीज़ें इसलिए बताता हूँ क्योंकि देखिए जितना पुराना जो कॉलेज होता है उतना बड़ा ही इसका एलुमनाई बेस होता है, तो कहीं ना कहीं वो आपको हेल्प करता है। ठीक है, प्रिंसिपल जो है के पी शिवानंद हो गए और इसका एकेडमिक स्टाफ है 310 टीचर्स का, स्टूडेंट्स है लगभग 5000 स्टूडेंट्स और लोकेशन है 70 kilometre from Bangalore city of the national highway. साथ ही साथ ये बताता चलूँ कि एयरपोर्ट से भी जो अगर इस कॉलेज की डिस्टेंस अगर आप देखेंगे तो एयरपोर्ट से भी ये 90 किलोमीटर्स है। तो अब आप बहुत परेशान हो गए होंगे कि यार 90 किलोमीटर तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसमें अच्छी बात यह है कि टुमकुर रेलवे स्टेशन से आपका जो कॉलेज है वो सिर्फ 5 या 10 मिनट की दूरी पर है, तो रेलवे स्टेशन से आपका बहुत नज़दीक पड़ेगा आपका कॉलेज। एफिलिएशन है इसका विश्वेश्वरैया टेक्नो टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी से, तो और कैंपस जो एरिया है इसका 65 एकर्स का है। तो अब इसकी बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या किस तरीके की फैसिलिटीज़ और क्या-क्या सारी चीज़ें हैं, क्या प्रोज़ हैं क्या कॉन्स है। अगर प्रोज़ की मैं बात करूं तो यहाँ पे बहुत ही स्ट्रिक्ट टीचर और प्रिंसिपल आप लोगों को दिखने को मिलेगा और सिटी से दूर होने के कारण डिस्ट्रैक्शन आपको कम है। यहाँ पे आपके मॉल्स वूल्स, अगर आपका एंजॉयमेंट के तरीके से बैंगलोर जा रहे हैं तो ये कॉलेज आपके लिए नहीं है। ये मतलब बहुत सारे, अगर मैं इसकी रैंकिंग की बात कर लेता हूँ सब इससे पहले कि रैंकिंग की अगर मैं बात करूँ तो एन आई आर एफ ने इसको 2019 में सेवेंटी नाइन्थ रैंक था, लेकिन 2020 में ये 91 हो गया है। रैंकिंग में इसकी रैंकिंग में इसकी काफ़ी गिरावट आई है। कर्नाटका में अगर मैं बात कर लूँ तो कर्नाटका के टॉप 10 कॉलेजेस में आता है और एट्थ पोजीशन इसको दी हुई है। साथ ही साथ मैं अब बात कर लूँगा इसके हॉस्टल्स की, तो हॉस्टल्स का अगर मैं आपको बताऊं तो हॉस्टल देखिए यार, सारे कॉलेजेस में आजकल जैसे भी हॉस्टल्स होते हैं सबके पास अच्छी फैसिलिटीज़ होती है। फूड का थोड़ा सा इशू आप लोगों को आ सकता है नॉर्थ के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे, और जो टीचर्स हैं वो भी बहुत अच्छे हैं और प्लेसमेंट भी इस कॉलेज का लगभग ऑन एन एवरेज ठीक ठाक है। अगर मैं इसकी बात तो सारी चीज़ों में मैं डिटेल से आऊँगा, एक बार एक बार अपन मोटा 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 थोड़ा सा चीज़ें पहले समझते हुए चलें, है ना। अब मैं इसके कॉन्स की बात करूं तो बहुत सारे बच्चों ने इस कॉलेज को बहुत एक्सपेंसिव बताया है। वैसे जनरली अगर मैं फीस फीस की बात करूं तो 2.5 लाख के आसपास इसकी एक साल के एकेडमिक ईयर की फ़ीस है, पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ कि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन को भी एरोगेंट बहुत सारे बच्चों ने बताया हुआ है। साथ ही साथ मैं आपको कुछ चीज़ और बताता चलूँ कि अटेंडेंस यहाँ पे 85% आपकी मस्ट है और लाइब्रेरी से बहुत सारे बच्चे जो हैं उतने खुश नज़र यहाँ पे नहीं आए हैं। लेकिन ओवरऑल अगर मेरे हिसाब से देखा जाए तो एक ठीक ठाक ओके ओके कॉलेज है। पिछले साल की कट ऑफ की मैं ओपनिंग ओपनिंग की रैंक की बात कर लूँ तो 3000 रैंक से ये ओपन हुआ था और सेकेंड राउंड में इसकी जो कट ऑफ थी 3800 तक के आसपास मतलब देखिए तीन हज़ार five three thousand five hundred seventy one जो इसकी ओपनिंग, हाँ अगर अपन सी एस की बात करें तो सी एस की जो रैंक है इसकी 3498 से इसकी ओपनिंग रैंक थी और 4265 से इस पर सेकेंड राउंड में गई थी। हालांकि लेटर ऑन एक्सक्लूसिव राउंड में और नीचे तक कट ऑफ गई थी, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। अब कुछ और चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। प्लेसमेंट के बारे में अब थोड़ा सा डिटेल में बात कर लेता हूँ। तो प्लेसमेंट का यहाँ का बहुत लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूँ तो 4 से 5 बच्चों को यहाँ पे प्लेसमेंट जो लगा था 29 लाख रुपीस का लगा था प्लेसमेंट सिस्को के लिए। मेरे को लिए मुझे लगता है आफ्टर रीडिंग, मतलब मैं इसके वेबसाइट पे भी गया हूँ तो सिस्को से मेरे को लगता है स्कूल का टाइप या इस तरीके से आप समझ सकते हैं, क्योंकि सिस्को से ही बहुत सारे प्लेसमेंट यहाँ पे देखने को मिले हैं। एवरेज पैकेज की मैं बात कर लूँ, एवरेज पैकेज जो है छः से छः छः लाख रुपये से 8 लाख रुपये के बीच में इनका एवरेज पैकेज आप मान के चलिए, तो ये इनका एवरेज पैकेज है। अगर मैं दूसरी दूसरी चीज़ों की भी मैं बात कर लेता हूं कि बाकी ब्रांचेस में भी इनका प्लेसमेंट कैसा है, तो बाकी ब्रांचेस में भी इनका अगर मैं बात कर लूं मैकेनिकल में या सिविल में, तो वहां पे भी लगभग 50 टू 65 या 70% जो स्टूडेंट्स हैं वो प्लेस्ड हुए हैं। इंफ्रा की मैं बात कर लेता हूं तो इंफ्रा का इंफ्रा बहुत ही अच्छा है स्कूल का और मेंटेन मेंटेन बहुत बढ़िया किया हुआ है। साथ ही साथ हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी ऐसी कोई बहुत ज़्यादा बुरी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक्सपेंसिव इस कॉलेज को आप मान सकते हैं। थोड़ा सा मैं और आगे बढ़ता हूँ, थोड़ा सा और आगे मैं बढ़ता हूँ, जैसे कि मैंने प्लेसमेंट के बारे में आपको बता ही दिया कि पिछले साल का प्लेसमेंट बहुत ही अच्छा था इस कॉलेज का। तो अब मैं थोड़ी सी आप लोगों को और डिटेल्स इस कॉलेज के बारे में देना चाहूँगा। देखो इस कॉलेज के बारे में मुझे सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी है, इनकी वेबसाइट मुझे बहुत अच्छी लगी, सारी चीज़ें बहुत सिंपल तरीके से और सामने के सामने सब कुछ लिखा हुआ है। और अगर इसका जो अगर आप देखिए, मेरा मानना ये है कि एक बार आप सारे बच्चों को जो भी यूनिवर्सिटी या जो भी कॉलेजेस वर्चुअल टूर आप लोगों को देती हैं, तो एक बार वर्चुअल टूर आपको इसका देखना चाहिए। साइड में आप लोगों का चल रहा होगा जो वर्चुअल टूर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, इसमें लाइब्रेरी और सारी की सारी दुनिया भर की चीज़ें, सारी की सारी जो फैसिलिटीज़ हैं वो अवेलेबल इसमें है। तो गाइस मोटी मोटी चीज़ें मैंने लगभग आपको सारी चीज़ें बता दी हैं कि कॉलेज कब शुरू हुआ, क्या एस्टेब्लिशमेंट है, क्या प्लेसमेंट है, क्या पैकेज है, क्या हॉस्टल लाइफ है, किस तरीके का वहाँ पे स्टाफ आप लोगों को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने लगभग आप लोगों को बता दी है। कट ऑफ की डिटेल्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पे एक्सक्लूसिव राउंड वाली जो फाइनल कट ऑफ आप लोगों की है वो आप लोगों को मिल जाएगी। कुछ और क्वेश्चन है आप लोगों के तो वो भी आप लोगों मुझसे पूछ सकते हैं on my Instagram page. So that's all from my side. My name is Karan. Stay tuned, stay safe, stay blessed and Jai Hind and Jai Bharat and bye bye.